ये एक और तरकीब, ये एक नया रास्ता कुछ लोगों ने सोचा है कि इस तरीके से कानून के आधार पे किसी के ऊपर आक्रमण करना चाहिए और ये नुकसान उन्हीं को होगा। ये एक और तरकीब।
तो आपने सुना kapil sibal को, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि न्यायपालिका पर सवाल खड़े करना गलत है, इससे और ज्यादा मुश्किलें बढ़ सकती हैं। हालांकि ये भी अब कहा जा रहा है कि Rahul Gandhi की जो सदस्यता है वो खतरे में पड़ सकती है, क्योंकि किसी भी सांसद को अगर 2 साल या उससे ज्यादा की सजा कोर्ट की तरफ से मुकर्रर की जाती है तो उसकी सदस्यता तुरंत खत्म की जाती है और इसके साथ ही साथ अगले 6 साल तक चुनाव लड़ने पर भी प्रतिबंध लग सकता है। लेकिन अगर Rahul Gandhi के पास बचे विकल्पों की बात कर लें तो अभी वो हायर कोर्ट में अपील कर सकते हैं और अगर हायर कोर्ट इस कन्विक्शन पर रोक लगाता है, अगर सजा पर रोक लगाता है, तो फिर Rahul Gandhi की जो सदस्यता है वो बची रह सकती है।
फ्रीडम ऐप से सीखकर आपने मछली पालन शुरू किया है। अगर ऐसा है तो आप अपनी मछलियों को 1 करोड़ फ्रीडम ऐप के ग्राहकों को आप बिना किसी खर्चे के उन्हें बेच सकते हैं।
एक तरफ Rahul Gandhi की सदस्यता पर अब बादल मंडराते हुए नजर आ रहे हैं, संकट के बादल मंडराते हुए नजर आ रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ congress इस पूरे मामले को मुद्दा बनाकर सियासी माइलेज लेना चाहती है। congress लगातार कल से ही सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन कर रही है, बैठकों का दौर जारी है, तो वहीं आज भी congress के तमाम नेताओं और कार्यकर्ताओं की तरफ से रणनीति बनाई गई है कि आज एक तरफ जहां संसद से विजय चौक तक मार्च किया जाएगा, तो वहीं दूसरी तरफ राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से भी मुलाकात का समय मांगा गया है। और आज अगर मुलाकात होती है राष्ट्रपति से congress के नेताओं की, तो वो उन्हें ज्ञापन भी सौंपेंगे इस पूरे फैसले के खिलाफ। तो अब सियासी तकरार सरकार और विपक्ष के बीच में देखने को मिल रही है, सरकार और congress के बीच में देखने को मिल रही है। इस बीच केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने india tv से खास बातचीत की है।
सूरत की सेशंस कोर्ट ने 2 साल की सजा सुनाई है Rahul Gandhi को modi surname के ऊपर जो उन्होंने टिप्पणी की थी। इस पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ में केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव जी मौजूद हैं। सर, 2 साल की सजा सुनाई है, विपक्षी दल टाइमिंग को लेकर बहुत बड़ा सवाल उठा रहे हैं और हंगामा कर रहे हैं और साथ ही ये भी कह रहे हैं कि अभिव्यक्ति की आजादी के ऊपर खतरा है।
अभिव्यक्ति की आज़ादी किसी को गाली दी जा सकती है? अभिव्यक्ति की आज़ादी में किसी भी ओबीसी समाज को अपमानित किया जा सकता है? अभिव्यक्ति की आज़ादी बिना किसी के पूरे समाज को चोर कह सकते हैं? और उस पर 4 साल के पूरी प्रक्रिया के बाद निर्णय हुआ है। अगर निर्णय कोई 1-2 दिन में तो आया नहीं है, आपको सारे अवसर दिए हैं, सारे विटनेस आए हैं, सारे एविडेंस और निष्पक्षता से आए हैं।
और क्या congress पार्टी कानून से ऊपर है? congress पार्टी न्यायिक प्रक्रिया से ऊपर है? न्यायिक प्रक्रिया की अपनी निष्पक्षता है, उस निष्पक्षता से कार्य हो रहा है।
सर, जिस तरीके से हंगामा हो रहा है, पार्लियामेंट में भी हो रहा है और अब सड़कों पर भी है, आज भी मार्च निकलने वाला है, पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग पर इसका सबसे बड़ा असर पड़ रहा है।
ये विपक्ष सरकार को नहीं, पार्लियामेंट को अपमानित करने का काम लंदन में जाके कर रहे हैं।
फ्रीडम ऐप से सीखकर आपने मछली पालन शुरू किया है। अगर ऐसा है तो आप अपनी मछलियों को 1 करोड़ फ्रीडम ऐप के ग्राहकों को आप बिना किसी खर्चे के उन्हें बेच सकते हैं।
लंदन में जाकर के वो पार्लियामेंट के ऊपर प्रश्न उठाते हैं और यहाँ उनके लोग नारे लगाते हैं, वैल में आते हैं, पार्लियामेंट को नहीं चलने देते। ये तो उनसे प्रश्न करना चाहिए।
सर, विपक्षी दल जो है पहले इतना खुलकर सामने नहीं आते थे। कल तो अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट करके ये कहा कि मैं सहमत नहीं हूं जो ये न्याय पर ये जो अदालत ने पूरा फैसला सुनाया।
पर अदालत का फैसला पूरे न्यायिक प्रक्रिया से हुआ है। क्या अरविंद केजरीवाल किसी भी समाज को गाली दे सकते हैं? ये तो निर्णय पे का जो समर्थन कर रहे हैं उनको सोचना चाहिए कि नैतिकता कहाँ गई है बोलने की।
सर, एक सवाल और आखिरी जो मैं पूछूंगी कि सर आज क्योंकि मार्च निकालने वाले हैं, ऐसे में पार्लियामेंट प्रोसीडिंग चलेंगी, और साथ ही एक सवाल और कि क्या जो सदस्यता है Rahul Gandhi की वो रहेगी या नहीं?
देखो, देश में कानून का अपना काम करने का तरीका है। जो संस्थाएं निर्णय लेती है वो निष्पक्षता से लेते हैं, उस पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहिए। जो कानून के अनुसार निर्णय होता है उसको सबको स्वीकार करना चाहिए।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।